Jammu Kashmir में कई मुद्दे हैं जिसमें भाजपा जो है विफल साबित हुई है और रोज़ाना जो है हमें सड़कों पर विरोध प्रदर्शन देखने को मिलते हैं। और कांग्रेस की पर्टिकुलर बात करें तो कांग्रेस जो मुख्य रूप से ऑपोजिशन का रोल प्ले कर रही है, उसने कई बार जो है कांग्रेस पर निशान, भाजपा पर निशाना साधा। आइए जानने का प्रयास करते हैं कि क्यों मांग उठ रही है मेयर और Deputy Mayor के इस्तीफे की। इस वक्त मेरे साथ हैं सीनियर लीडर योगेश सानी साहब, आइए इनसे सीधे तौर पर बात करते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you भाई जी।
सर, क्यों मांग उठ रही है मेयर और Deputy Mayor के इस्तीफे की?
मैं इसलिए कह मांग की हम लोग कर रहे हैं कि अगर आप देखें लास्ट ईयर भी जब थोड़ी सी बरसात के मौसम में मालूम है कि भी बरसात होती है और बड़ी कम बरसात आई है, ज़्यादा भी नहीं आई। और लास्ट ईयर भी आपने देखा होगा, खासकर का जो हमारा कंटोनमेंट का जो एरिया है, गांधीनगर का जो पॉश कॉलोनी हम बोलते हैं, कि वहाँ लोगों के घरों में पानी घुस गया था, बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। उसके बाद कल भी बारिश हुई एक साल के बाद, और उसके बाद बरसात के बाद इन्होंने बयान दिया कि लोगों ने इंक्रोचमेंट की है नालों की, जिसकी वजह से ये पानी लोगों के घरों में घुसा। लेकिन हम ये पूछना चाहते हैं मेयर और Deputy Mayor से, 2014 के बाद यहाँ पर सरकार किसकी थी?
जी।
इन्हीं की सरकार थी, कॉरपोरेशन भी इनकी, एलजी साहब भी इनके, दिल्ली में गृह मंत्री भी इनके, जिनके पास, क्योंकि जब यूटी बन गई तो पूरी कमांड जो उनके पास है। कल बारिश हुई, कल बारिश ने जो तांडव किया कि लोगों को जो नुकसान उठाना पड़ा, ओल्ड सिटी के अंदर जो अनसेफ मकान थे वो गिर गए, पैराफाई में जितने के स्कूल थे हमारे मिडिल स्कूल, वहाँ पानी घुस गया। और मैं खास करके मीडिया का, खासकर जो हमारे Jammu का इलेक्ट्रॉनिक और हमारा प्रिंट मीडिया में उसका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ आप सभी लोगों का, जिन्होंने लोगों की जो बर्निंग जो इशू थी, कल जो नुकसान उन्होंने उठाया उसको उजागर किया कि जिससे लोगों को भी पता चला, सरकार को तो पता चला।
जी।
लेकिन जो नुकसान उठाया, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि भी इनकी गलती है। ये Jammu स्मार्ट सिटी अगर करोड़ों रुपए यहाँ स्मार्ट सिटी के लिए, तो पहले आप ड्रेनेज का सिस्टम तो ठीक कीजिए। आप देखिए कल गांधीनगर कॉलेज, वुमेन कॉलेज की क्या हालत थी।
जी।
आप देखिए नई बस्ती में लोगों की दुकानों के अंदर पानी घुस गया, नुकसान उठाना पड़ा। ये जो हमारा <clears throat> school है कॉन्वेंट स्कूल, वहाँ बच्चों क्लास स्कूल के अंदर पानी घुस गया। बल्कि हालत ये थी कि कल पूरा पैक जाम हो गया था पूरा Jammu ओल्ड सिटी। इसका कसूरवार कौन है? इसके कसूरवार only mayor and deputy mayor या ये सरकार है। इसलिए हम कहते हैं कि या तो गवर्नर साहब को चाहिए कि इनको इमीडिएटली हटाएं यहाँ से, कंट्रोल अपने हाथ में लें, और दूसरा नहीं तो ये लोग माफ़ी मांगे पब्लिकली कि हाँ हम हमें माफ़ी दीजिए कि हमसे गलती हुई, हम आपका सुधार नहीं कर सके आपके इलाके का, और जो नुकसान हुआ है मैं तो कहता हूँ कि गवर्नमेंट ना नुकसान भुगते, क्योंकि ये मेयर जो फादर ऑफ सिटी है, मेयर को और Deputy Mayor को अपनी जेब से भरना चाहिए इन लोगों का नुकसान, और इमीडिएटली असेसमेंट करनी चाहिए कि जो नुकसान हुआ उसकी भरपाई जो है, भरपाई ये लोग करें।
जी। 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 Jammu की अगर हम सड़कों की बात करें, गलियों की बात करें, तो यहाँ पर विकास कार्य तो किए जा रहे हैं, सड़कें तो बनाई जा रही हैं, गलियां भी बनाई जा रही हैं, लेकिन पानी की निकासी के लिए कोई रास्ता नहीं छोड़ा जा रहा है। तो क्या लगता है कि प्लानिंग की कमी है या फिर किस तरह से ये कार्य किए जा रहे हैं?
मैं यही कहूँगा कि प्लानिंग की तरफ इनका कोई ध्यान नहीं है। जब यहाँ सीवरेज का सिस्टम जो पिछले कई सालों से चल रहा है, आप अगर उसका डाया देखें, सीवरेज का जो डाया है उसका पाइप का, उस पाइप से आप देखिए रेजेंसी रोड से चलिए, आप कहीं ऊपर बाज़ार में चले जाइए, वो इतना छोटा डाया है कि पानी जो सीवरेज है वो जहाँ होल बनाए हुए हैं मेन होल, वहाँ से बाहर आना शुरू हो जाता है, राइट।
जी। जी। बिल्कुल।
और उसके बाद जहाँ पर फुटपाथ की ज़रूरत नहीं, आपने खुद मानते हो कि हमारी बड़ी जो खासकर जो रोड्स हैं, बड़ी नैरो रोड्स हैं हमारी ओल्ड सिटी की, वहाँ दोनों तरफ लेफ्ट एंड राइट साइड पे ये लोग फुटपाथ बना रहे हैं, जबकि दुकानदार कहते हैं कि पहले हमें ड्रेनेज सिस्टम ठीक कीजिए, पहले ड्रेनेज बनाइए, उसके बाद आप फुटपाथ बनाइए कि अगर, लेकिन अभी हमें तो ज़रूरत नहीं।
जी।
आप बताइए कि अगर एक सड़क जो है तीस फुट की है, छः फुट आप यहाँ से फुटपाथ बना दोगे, छः फुट यहाँ बना दोगे, पीछे रहा कितना, अठारह फुट की सड़क, और जहाँ पे दोनों साइड से गाड़ियाँ चलती हो तो वहाँ क्या हालत होगी सड़क की। इसलिए बिल्कुल ये टोटल फेल ही है, ये स्मार्ट सिटी नहीं है, ये सिर्फ नाम की बोर्ड लगाने से आप कहोगे स्मार्ट सिटी बनेगी, उससे स्मार्ट सिटी बनेगी।
मानसून अभी आगे और दस्तक देगा, अपना विकराल रूप धारण करेगा, तो लोगों की परेशानियों में और इजाफा होगा, तो उसके लिए क्या अपील आप करना चाहते हैं गवर्नमेंट से, एलजी साहब से?
मैं एलजी साहब से यही गुजारिश करना चाहता हूँ, एक मैं छोटी सी एग्जांपल देना चाहता हूँ। आपके ही पेपर में, मैं Daily Excelsior में मैंने पढ़ा कि जो हमारे चीफ इंजीनियर थे यहाँ पीएचई डिपार्टमेंट के, उनको एलजी सरकार ने उनको हटा दिया। अगर उसका कारण कोई पूछेगा, बैक बैक जाएंगे अगर कि कारण क्या था, कारण यही था कि करोड़ों रुपए जब सेंट्रल गवर्नमेंट ने भेजे कि भी वाटर प्रॉब्लम जहाँ पे आ रही है, पानी की समस्या जहाँ जिस जिस इलाके के अंदर आ रही है, स्कीम जो वो बनाएं, उस पैसे को यूटिलाइज़ करें।
जी।
वही चीज़ हुई कि भी वो चीफ इंजीनियर उस पैसे को यूटिलाइज़ नहीं कर सका, जिसकी वजह से लोगों को जो फ़ायदा मिलना चाहिए वो फ़ायदा नहीं मिला, वो एलजी सरकार ने उसको हटा दिया। वही चीज़ मैं कहता हूँ एलजी साहब से कि दोनों मेयर और Deputy Mayor नाकामयाब साबित हुए हैं, इनको हटाया जाए और इनकी जगह पे किसी और को लगाएं, जिससे कि भी लोगों को मूलभूत सुविधाएं जो है मिल सके।
जो सड़कों का हाल है वो आज से नहीं है, बल्कि हम सत्तर साल हो गए, आज तो पचहत्तर साल हम आज़ादी के अमृत महोत्सव मना रहे हैं, तो हम पचहत्तर सालों से देखते आ रहे हैं कि यहाँ पर मानसून में ऐसी ही समस्याएं जो हैं रहती हैं। कोई भी सरकार रही हो, किसी भी सरकार ने जो है संजीदगी का परिचय नहीं दिया और ये समस्या जो है ज्यों की त्यों बनी हुई है। तो आपको क्या लगता है कि खाली मेयर और Deputy Mayor पर ही गाज गिरनी चाहिए?
नहीं, क्यों नहीं? अगर मैं मेयर हूँ और फादर ऑफ द सिटी हूँ, और आप देखिए कि हमारे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के हदूद कहाँ तक है। इधर आप चले जाइए, मांडा तक चले जाइए, उधर आप बड़ी ब्राह्मणा से पहले आए तो वहाँ तक चले जाएँ, गाड़ीगढ़ मिश्री वाला तक चले जाएँ आप लोग, मढ़ का एरिया, मतलब कितना एरिया जो है वो कॉरपोरेशन के अंदर है।
गाड़ीगढ़ तक।
इनकी जो रोड्स हैं, जो लेन्स हैं, सब आज की डेट में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के हाथ में। ठीक है, अगर पहले की सरकारों ने कोई गलती किया तो इसका मतलब तो है कि वो अगर कहीं गलती कर रहे हैं तो ये भी उसको दोहराते चले जाएं। अब फ़र्ज तो इनका बनता है। इट मीन्स कि साफ दिखाई देता है कि ये सिर्फ, अब देखिए मुझे ये बताएं, जैसे मैंने कहा फुटपाथ की ज़रूरत नहीं, रोड्स की ज़रूरत है, मेंटेनेंस की ज़रूरत है। ये लोग करोड़ों रुपए, लाखों रुपए खर्च करके भोपाल लेके गए थे अपनी टीम को।
जी।
इनको पूछिए, अगर आप वहाँ देख के आए थे स्मार्ट सिटी क्या होती है। अगर एक रोड चाहिए स्मार्ट सिटी बनाना है तो मीन्स उसके रास्ते में चाहे कोई सरकारी दफ्तर आते हैं, चाहे सरकारी बिल्डिंग आती है, चाहे सरकारी क्वार्टर्स आती है, मैं खुद देख के आया हूँ, उन्होंने एक ही बार सबको गिरा के वहाँ रोड्स इतनी बड़ी कर दी, फुटपाथ इतने अच्छे कर दिए, पेड़ लगा दिए कि मुझे लगा कि वाकई स्मार्ट सिटी ये होती है।
जी।
इन लोगों ने क्यों नहीं किया? इनका फर्ज बनता था कि प्लानिंग बनाओ, लोगों को बीच में रखो। इसीलिए तो हम बार बार यही कहते हैं कि चुनाव, अगर कोई विधायक यहाँ का होता तो वो वहाँ से अपनी आवाज़ तो आवाज़ तो उठाता। ये बिल्कुल इंटरलिंक्ड है, डेमोक्रेसी है नहीं Jammu Kashmir के अंदर।
जी।
यहाँ डेमोक्रेसी की ज़रूरत है, यहाँ लोगों के नुमाइंदों की ज़रूरत है, यहाँ इमीडिएटली इलेक्शन होने चाहिए। हालत, मैं एक मिसाल देता हूँ और की भी हमारे पैराफाई में हालत क्या है। आप बाबा पहाड़ी देवता चले जाओ, हमारे कई Jammu के मैक्सिमम लोगों के वो कुल देवता है।
जी। जी।
मैं भी अभी पिछले दिनों होके आया, मैं देख के हैरान था कि वहाँ आठ आठ दस दस दिन पानी नहीं जलता। अगर ट्रांसफार्मर जल जाए तो वहाँ बिजली नहीं होती, कनेक्टिविटी नहीं है, लोग पैदल चल के जाते हैं इतनी दूर पहाड़ चढ़ के पहाड़ नीचे उतर के, कि वहाँ अगर लोग अपनी आस्था का एक केंद्र है, वहाँ पानी नसीब नहीं होता।
बिजली। जी।
तो यहाँ से तो पिछले दो बार के एमपी हमारे जुगल किशोर जी हैं, और वो इलाका एज ए जब विधायक थे उनके इलाके में भी पड़ता था।
जी।
और मैंने खुद अप्रोच किया चीफ इंजीनियर को, मैं तो कहता हूँ अच्छा किया गवर्नर साहब ने उसको हटा दिया कि भाई वहाँ पानी लोग प्यासे मर रहे हैं, अगर पानी वहाँ नहीं पहुँचे तो उसके बाद लोगों को गंदा पानी पीना पड़ता है बरसात के अंदर उसी तवी नदी का।
तो इसको स्मार्ट सिटी बनाना चाहते हैं तो कम से कम अपने में अंदर भी स्मार्टनेस आनी चाहिए। मुझे लगता है कि इनके अपने आप में स्मार्टनेस नहीं है तो स्मार्ट सिटी कहाँ से बनाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया योगेश जी, आपने हमें समय दिया।
Thank you so much ji.
जी हाँ, Jammu की बात करें तो Jammu को स्मार्ट सिटी तो बनाया जा रहा है, लेकिन स्मार्ट सिटी के तहत अभी जो Jammu के हाल हैं वो आप सबके सामने है। मानसून के अभी पहले ही बारिश हुई है, तो पहली बारिश में जो है लोगों को अपनी परेशानियां जो जिस तरह से उन्होंने उजागर की हैं, ओपोजिशन उजागर कर रहा है, तो अब माननीय एलजी साहब, मेयर साहब, Deputy Mayor साहब को जो है जागना होगा और संजीदगी का परिचय देते हुए लोगों का सुध लेना होगा, नहीं तो इस्तीफे की मांग जिस तरह से उठ रही है और इस्तीफा जो है उन्हें देना भी चाहिए। इसी के साथ करण सिंह और मुझे यानी कि रितेश गुप्ता को दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे, नमस्कार।
Thank you Karan.